श्रीनाथ जी गुरु जी को अलख आदेश, माँ भगवती को अलख आदेश, रांची वाले Bhairava बाबा को अलख आदेश, आप सभी को आदेश आदेश। आज का विषय बहुत ही महत्वपूर्ण है। क्यों महत्वपूर्ण है? क्योंकि हम बात करने वाले हैं महामृत्युंजय मंत्र के बारे में। आज के दिन आप कहीं भी, किसी भी स्थान पर, किसी भी अवस्था में महामृत्युंजय का रिकॉर्डेड वर्जन सुन लेते होंगे। लेकिन महामृत्युंजय मंत्र, जैसा मैंने पहले भी बोला है, जिस तरीके से प्राण देती है वैसे प्राण लेती भी है। महामृत्युंजय, मृत्युंजय, ये एक ही मंत्र के दो भाग हैं। और महादेव के पूजा में महामृत्युंजय मंत्र का बहुत महात्म्य है, इसको बहुत श्रेष्ठ माना जाता है। महामृत्युंजय वैदिक मंत्रों में एक ऐसा मंत्र है जो महादेव ने खुद दिया था और इसको श्रेष्ठ इसलिए मानते हैं क्योंकि महामृत्युंजय मंत्र जो है वो सिद्ध मंत्र है। आमतौर पर जितने भी वैदिक मंत्र हैं उनको सिद्ध करना होता है। साबर मंत्रों को आप सिद्ध करते हैं ताकि आप उसमें परफेक्ट हो जाए, लेकिन क्योंकि वो गुरु होता है या ईश्वर वाचा होता है, इसलिए साबर को स्वयं सिद्ध माना जाता है। लेकिन जो वैदिक मंत्र है उसका एक सिद्धि का विधान होता है, इकतालीस दिन, इक्कीस दिन, सवा लाख, है ना। महामृत्युंजय मंत्र एक ऐसा मंत्र है जो सिद्ध होता है। इसके दो फायदे हैं, एक तो क्योंकि ये सिद्ध है तो इसका प्रयोग तुरंत हो सकता है, और इसका घाटा क्या है, क्योंकि ये सिद्ध है तो ये तुरंत असर करेगा। तो आप जो है अगर इसको संभालने के लिए तैयार नहीं हैं तो ये बड़ा अहितकारी हो सकता है। कैसे अहितकारी हो सकता है, मैं आपको एक इसका उदाहरण दूंगा। एक बहुत बड़े तांत्रिक हुआ करते थे ठाकुर नाम से। तो वो एक बार पार्थिव शिवलिंग का, मतलब जो मिट्टी से शिवलिंग बनता है ना, उसका वो प्रयोग कर रहे थे और वो उन्होंने अनुष्ठान कर रखा था महामृत्युंजय का। नवरात्रि की अष्टमी के दिन इस sadhna को करते हुए उनके प्राण चले गए। इसके अलावा एक और साधक थे, वो अपनी पत्नी के साथ शिवलोक गमन कर गए इस महामृत्युंजय के अनुष्ठान में। तो कहना मैं ये चाह रहा हूँ, क्योंकि ये सिद्ध मंत्र है तो इसका प्रयोग बहुत ही संभल कर करना चाहिए। सबसे अच्छी बात क्या है जो एक गृहस्थ को करना चाहिए, निश्चल मन से अगर आप मंत्र का जाप करते हैं बिना इसके प्रयोग के बारे में सोचे हुए तो आपको ज़्यादा इसका लाभ होगा। जो महामृत्युंजय मंत्र है इसको त्र्यंबक मंत्र बोलते हैं, इसको महामृत्युंजय त्र्यंबक बोलते हैं, मृत्युंजय मंत्र बोलते हैं और महामृत्युंजय बोलते हैं। ठीक है, क्योंकि ये शीघ्र अति शीघ्र, वेदों के अनुसार शीघ्र अति शीघ्र आपको श्रेष्ठ फल देता है। महामृत्युंजय जो मंत्र है उसका मूलभूत भाव ये होता है कि एक ही अन्यात्मा महादेव हैं और इन्हीं का स्वरूप है आनंद, विज्ञान, मन, प्राण और वाक। जब आनंद, विज्ञान, मन, प्राण और वाक मैं बोलता हूं, मेरे कहने का तात्पर्य है कि भगवती का जो पांच रूप है या महादेव के पंचानन स्वरूप और भगवती, इन पांचों रूप में मृत्युंजय शिव आनंदमय है। ठीक है, विज्ञान मुख है दक्षिणामूर्ति, मन कामेश्वरी, प्राण पशुपति, वाक भूतेश रूप, ये सारे रूप है महादेव के और इन पर ही आधारित है महामृत्युंजय भगवान। चीरकाल से sadhna करने से, स्मरण करने से इनका लाभ मिलता है। मतलब रोज सिर्फ इनका जाप करते रहिए। देखिए, जो <clears throat> महादेव के बड़े भक्तों में किनका नाम आता है? रावण का नाम आता है। उसके बाद किसका नाम आता है? उसके बाद आता है दैत्यगुरु शुक्राचार्य ने। शुक्राचार्य ने महामृत्युंजय मंत्र का एक पूरा आ, मतलब वेदोक्त एक वर्णन महिमा में एक अलग मंत्र लिखा है, जिस जो अगर आप लोग जानते होंगे, त्र्यंबकम यजामहे च त्रिलोका पित्रम प्रभुम त्रिमंडलस्य पित्रम त्रिगुणस्य महेश्वरम, इस तरीके से एक पूरा मंत्र लिखा है। ठीक है, आप लोगों को जानना चाहिए कि अगर आप महामृत्युंजय मंत्र का प्रयोग कर रहे हैं तो उसमें कौन से विषयों की जानकारी आपको होनी चाहिए। तो उसमें पहला विषय तो मैंने आपको बता दिया कि ये मंत्र सिद्ध है, तो प्रयोग के बारे में जब तक बहुत आपका हाथ मजबूत नहीं है तंत्र में, बहुत मतलब बहुत से ज़्यादा बहुत मजबूत नहीं है, तो प्रयोग के बारे में ना सोचें, सिर्फ इसके जाप के बारे में सोचें। अच्छा, अब क्या है कि जो मृत्युंजय मंत्र है इसका मैंने आपको नाम बताया, त्र्यंबक मंत्र, महामृत्युंजय मंत्र, मृत्युंजय मंत्र, है ना। तो इन सब मंत्रों में क्या अंतर है और आपके जीवन में इन इसका कौन सा स्वरूप में आपको जाप करना चाहिए, ये जानकारी आपके पास होनी चाहिए। तो सबसे पहले समझिए, जो वाक्य है त्र्यंबकम, जैसे त्र्यंबक शब्द है तो उसका अर्थ क्या होता है? सर्वज्ञाता शक्ति, मतलब जो अनंत ज्ञान है उसका मतलब हुआ त्र्यंबक। यजामहे, जो तृप्ति का बोधक है, मतलब लोभ मोहन महामाया क्षम्यताम परमेश्वरी भगवती सुगंधिम पुष्टिवर्धनम, मतलब आप किसी भी भावना से मुक्त हैं, ठीक है। उर्वारुकमेव बंधनात्, ठीक है, ये स्वतंत्रता का बोधक है। और मृत्युर्मोक्षी अमामृता मतलब नित्यम लुप्ता, इस शक्ति का बोधक है। अगर इस मंत्र को चार चरण में आप पढ़े तो पहला शब्द त्र्यंबक के बदले होता है त्र्यंबकम, मतलब भगवती अंबिका के साथ जो त्र्यंबकेश हैं उनको बोध, उनका उद्बोधन हुआ त्र्यंबकम। सुगंधिम पुष्टिवर्धनम मतलब वामा शक्ति, और उनके साथ जो मृत्युजयेश महादेव हैं उनका बोधक है। उर्वारुकमेव बंधनात् मतलब भीमा शक्ति है भगवती और महादेव इसका बोधक होता है। और मृत्यु मोक्ष अमामृता द्रौपदी शक्ति के साथ संजीवनी का बोधक है। तो आपने देखा कि मृत्यु मृत्युंजयेश और संजीवनी दोनों का वर्णन महामृत्युंजय मंत्र में आता है, और जो पांच मुख है उसमें इन दोनों मुख का मुख्य वर्णन होता है। तो त्र्यंबकम यजामहे सुगंधिम पुष्टिवर्धनम आदि गौरी शक्ति सहित में महेश का परिचय देता है, जो कि दक्षिण पाद होता है, ठीक है। त्र्यंबकम यजामहे सुगंधिम पुष्टिवर्धनम। दूसरा लाइन है उर्वारुकमेव बंधनात् मृत्योर्मोक्षयमामृता, मतलब वाम पाद में स्थित आधि व्यापनी शक्ति सहित में सम, शंभु, शंभुनाथ जी, ठीक है। तो <clears throat> ये तो इसका मतलब हो गया कि महादेव का जो पंचानन मुख है और साथ में जो उनके साथ शक्तियां हैं उनका वर्णन, उनका जयघोष जो है इस मंत्र में है। लेकिन महामृत्युंजय का जो जाप है वो हर गृहस्थ को अलग करना चाहिए। मतलब पूरा जो मंत्र है, एक तो महामृत्युंजय है, जैसे हम लोग सोचते हैं कि त्र्यंबकम यजामहे है यही महामृत्युंजय है, लेकिन ये त्र्यंबक मृत्युंजय मंत्र होता है, ठीक है। तो ये जो कली काल है, कलयुग है, इसमें महादेव के लिए महामृत्युंजय मंत्र का जाप करना चाहिए या मृत्युंजय मंत्र का जाप करना चाहिए। इससे आपका जीवन में हमेशा सुख समृद्धि रहेगा, आरोग्य बना रहेगा, ठीक है। तो महादेव का ध्यान करके उनको स्नान करा करके चंदन लगा के थोड़ा भस्म तिलक लगाएं, भस्म तिलक ध्यान रखिएगा, ठीक है। उसके बाद बिलपत्र चढ़ाइए, धतूरा चढ़ाइए, आग चढ़ाइए, एकाक्षरी नारियल चढ़ाइए, ठीक है। तो जो रोजमर्रा की पूजा है वो करिए। नहीं करने में सक्षम है, नहीं है आपके पास शिवलिंग, तो शिव मानस पूजा का पाठ करिए।
रत्न कल्पित मानसम हिमजल स्नानम च दिव्यांबरम, मतलब जो भी है मन से ही मैंने आपको अर्पित कर दिया, ठीक है। और लास्ट में कर चरण कृतम वा कायजम कर्मजम वा श्रवण नयनजम वा मानसम वा अपराधम विहितम विहितम वा सर्वमेतच्छमस्व जय जय करुणावदे श्री महादेव शंभु। ऐसा आप महादेव को मानस पूजा से ही सब कुछ समर्पित कर दे अगर आपके पास सामग्री नहीं है। अब देखो, त्र्यक्षर महामृत्युंजय मंत्र होता है। त्र्यक्षर महामृत्युंजय मंत्र जो होता है इसका आप निरंतर एक हजार एक सौ आठ जाप कर सकते हैं। इससे क्या आता है, आपकी वाक में समृद्धि आती है, आपका, आप रोग मुक्त होते हैं, आपका जीवन लंबा होता है और आपका यश फैलता है, ठीक है। संतान सुख और जो भी संपत्ति को आप के आपको लालसा, मतलब माया में लिप्त जितनी चीजें हैं वो आपको ये त्र्यक्षरी मंत्र देता है। क्या मंत्र है? ओम ह्रौम जुम सह, ओम ह्रौम जुम सह, ओम ह्रौम जुम सह। तो इस मंत्र का जप वो करे जिनको माया चाहिए महादेव से, ठीक है। फिर दूसरा एक जो मंत्र है जिसको हम लोग सबसे ज्यादा सुनते हैं वो त्र्यंबक मृत्युंजय मंत्र है। इसका काम वही है जो कि लोभ मोहन महामाया रक्षताम परमेश्वरी से है, मतलब आपके सभी इंद्रियों को ये वश में कर देती है, मतलब लालच हो, लोभ हो, ये सब चीजें आपके जीवन से चली जाएंगी और इस इनके जाने के साथ इनका जो कारक जो होता है और उससे जो फिर आपके जीवन में शत्रुता पैदा होती है वो खत्म हो जाती है। शत्रुओं का नाश भी करता है और आप पे संयम भी लाता है। वो मंत्र है ओम त्र्यंबकम यजामहे सुगंधिम पुष्टिवर्धनम उर्वारुकमेव वंदनात् मृत्योर्मोक्षे अमामृता। तो ये हो गया त्र्यंबक मृत्युंजय मंत्र। और जो मेन मंत्र है, जो सर्वश्रेष्ठ मंत्र है, जिसके बारे में शास्त्रों में कहा गया है कि इस मंत्र का एक भी माला नित्य जाप किया जाता है तो किसी प्रकार का रोग आपको नहीं हो सकता है, अकाल मृत्यु नहीं होता है, मृत्यु भय नहीं होता है। इस मंत्र के प्रभाव से व्यक्ति पुत्रवान होता है, पौत्रवान होता है, मतलब आपका कभी भी खानदान विलोपित नहीं होगा, समृद्धि बनी रहती है, यशस्वी होते हैं। आपके या कुटुंब में भी, मतलब आपके आसपास में भी बुरी आत्माओं का कभी कोई साया नहीं होगा, शत्रुओं का भय नहीं होगा, ठीक है। तो जो आपको त्र्यंबक मृत्युंजय मंत्र मैंने बताया उसके आगे बीजाक्षर जुड़ता है ओम ह्रौम जुम सह ओम भूर भुवः स्वः, ठीक है। फिर जो त्र्यंबक मृत्युंजय मंत्र है वो पढ़ना है और फिर ओम स्वः भुवः भुः ओम सह जुम होम ओम। देखिए, इन सब मंत्रों में एक चीज़ ध्यान में रखना होता है कि इनका उद्घोष नहीं होता है। तो मैं भी कहीं पाउज दे करके किसी शब्द पे ज़्यादा जोर दे करके आप लोगों को बता रहा हूँ, क्योंकि मूल मंत्र का जाप मैं नहीं करना चाहता। <clears throat> इसका कोई भी प्रयोग के बारे में नहीं सोचेंगे। इसके बाद इन तीन मंत्रों में जो भी आपके जीवन में उद्देश्य है उसके हिसाब से एक मंत्र चुन लीजिए और उसका रोज एक माला जाप करिए। एक माला तक जाप करेंगे तो मैं यहाँ बैठ करके आपके लिए आ, मैं आपको ये गारंटी दे सकता हूँ कि आपके जीवन में सब कुछ बढ़िया और अच्छा होगा। लेकिन आप उससे ज़्यादा बढ़कर भक्ति भाव में आके, अज्ञानता में आकर के, भावावेश होकर के इसका हवन करने लगे, दस माला करने लगे, तो फिर महादेव आपके मालिक हैं। आज के लिए इतना ही। जिनको पेड व्हाट्सएप ग्रुप से जुड़ना है, जिनको बेसिक sadhna सीखनी है, वो मेरे पेड व्हाट्सएप ग्रुप से जुड़ सकते हैं। नंबर है nine four three one one eight eight five eight five. इसमें जो sadhna का शुरुआती विधान है वो हम आपको सिखाते हैं। मेरे आगामी कार्यक्रम को जानने के लिए या मेरे लेखों को पढ़ने के लिए W W W dot Aghor Tantra Rahasya dot com पर जाइए। डायरेक्ट बात करने के लिए call me for app download करिए, उसमें Rudranath at C M four मेरा प्रोफाइल है, उस पर आप मुझसे बात कर सकते हैं। आज के लिए इतना ही। महाभैरव महादेव आपकी रक्षा करे, आपको सद्बुद्धि दे, ऐसी मेरी प्रार्थना है। आप सभी को आदेश आदेश अलख आदेश।